पानी पुरी का नाम सुनते ही मुंह में पानी आ जाता है, है ना? जब हम ठेले पर पानी पुरी खाने जाते हैं तो ठेले वाला हमें देता है दो तरीके का पानी, एक तीखा वाला पानी और दूसरा मीठा पानी। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक तीखा वाला पानी और दूसरा खट्टा मीठा पानी और साथ ही में आलू का चटपटा मसाला की रेसिपी। तो चलिए मुंह में पानी लाने वाली इस पानी पुरी के पानी और चटपटे आलू मसाले की रेसिपी शुरू करते हैं। नई रेसिपी सीखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में दी गए हुए बेल आइकन को ज़रूर से दबाएं ताकि नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो सबसे पहले आलू मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कप चना लिया है, वो भी काला चना जो मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएगा। तो चने को मैंने अच्छे से वॉश करके सात से आठ घंटे तक गुनगुने पानी में सोख होने के लिए रख दिया था। तो आठ घंटे हमारे हो चुके हैं और आप देख सकते हो कि चने भी अच्छे से सोख हुए हैं। सोख होने के बाद चने डबल क्वांटिटी में हो जाते हैं। अब उसमें से हम सारा पानी निकाल लेंगे और सारे चने को हम प्रेशर कुकर में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। चने को कुकर में ट्रांसफ़र करने के बाद हम उसमें रिक्वायर के हिसाब से पानी ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने डेढ़ ग्लास जितना पानी डाला है। अब साथ ही में हम उसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे और नमक को हम पानी में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर पाँच से छः कुकर की विसल हमें मीडियम गैस की फ्लेम पर लगानी है। जब तक हमारे चने बॉईल होते हैं तब तक हम तीखा वाला पानी बना लेते हैं। उसके लिए मिक्सर जार में मैंने यहाँ फ्रेश धनिया एक बंच जितना लिया है, उसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। धनिया को हमें डंठल के साथ ही ऐड करना है। डंठल का टेस्ट पानी में बहुत ही अच्छा आता है। अब साथ ही में वन थर्ड कप जितने हमें पुदीने के पान ऐड करने हैं, उसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और पुदीने के हमें पान ही लेने हैं, डंठल के साथ हमें पुदीना यूज़ नहीं करना है। यहाँ पे मैंने तीन से चार हरी मिर्च ली है। तीखा आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। एक इंच जितना अदरक का टुकड़ा, एक टीस्पून जितनी सौंफ जो टोटली ऑप्शनल है, आठ से दस साबुत काली मिर्च, एक टीस्पून जितना काला नमक और एक टेबलस्पून जितना नींबू का रस ऐड करेंगे। साथ ही में हम स्वाद अनुसार नमक और चार से पाँच हम आइस क्यूब ऐड करेंगे। अब मिक्सर जार को बंद करके इसे हमें अच्छे से पीस लेना है। बिल्कुल पेस्ट फॉर्म में हमें पीस लेना है। तो आप देख सकते हो कि हमारी हरी पेस्ट बनकर रेडी है। उसकी खुशबू भी बहुत ही बढ़िया आ रही है, क्या बताऊं मैं आपको।
अब एक बड़ा सा बाउल लेंगे और उस पर हम एक छन्नी रखेंगे और सारी हरी पेस्ट हम छन्नी में ऐड कर देंगे। हमें इसे अच्छी तरह से छान लेना है। अगर आपको इस तरह पानी छान कर नहीं बनाना है तो आप ऐसे ही ग्रीन पेस्ट पानी में ऐड करके pani puri का पानी बना सकते हो, मगर मुझे पर्सनली ये पानी छान कर ही अच्छा लगता है। और हाँ, थोड़ा सा हम पानी मिक्सी जार में और ऐड करेंगे और फिर से एक बार हम इसे छान लेते हैं। ये देखिए इस तरह से। तो आप देख सकते हो कि ग्रीन पेस्ट को हमने अच्छे से छान लिया है। अब एक बात बताऊँ आपको, इस बची हुई पेस्ट को हमें फेंकना नहीं है, उसका इस्तेमाल मैं आगे आपको बताऊंगी, तो ये वीडियो पूरा एंड तक देखिएगा। अब हम छन्नी को हटा देते हैं और देखिए कितना बढ़िया हरा कलर आया है। अब उसमें हम डेढ़ लीटर जितना ठंडा पानी ऐड करेंगे। साथ ही में हम उसमें एक टेबलस्पून जितना pani puri का मसाला ऐड करेंगे। थोड़ा सा बारीक कट किया हुआ धनिया ऐड करेंगे और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इस स्टेज पर हम पानी को टेस्ट करेंगे और तीखा और खट्टा और नमक आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। अब एकदम स्पाइसी pani puri के पानी में हम थोड़ी सी बूंदी ऐड करके उसे हम गार्निश कर लेते हैं। तो लीजिए, pani puri का तीखा पानी बनकर रेडी है। अब हम खट्टा मीठा पानी बना लेते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ आधे कप जितनी खजूर ली है और उसके मैंने सीड्स निकाल लिए हैं। अब हम उसमें रिक्वायर के हिसाब से गुनगुना पानी ऐड करेंगे। मैंने यहाँ एक कप जितना पानी ऐड किया है। अब हम उसे कवर करके कम से कम तीस मिनट तक सोख होने देते हैं। साथ ही में मैंने यहाँ बीस ग्राम जितनी इमली ली है, उसके भी मैंने बीज निकाल लिए हैं और इमली में रिक्वायर के हिसाब से हम गुनगुना पानी ऐड करेंगे और उसे भी हम तीस मिनट तक सोख होने देते हैं। तो तीस मिनट हमारी हो चुकी है और आप देख सकते हो कि इमली अच्छे से सोख हो चुकी है और मैंने हल्का सा इमली को मसल लिया है ताकि बाई चांस उसमें कोई भी सीड्स न रह जाए और उसे हम पानी समेत मिक्सचर जार में ऐड कर देंगे। और आप देख सकते हो कि खजूर भी हमारे अच्छे से सोख हो गया है, उसे भी हम पानी समेत मिक्सर जार में ऐड कर देंगे। ये देखिए, अब हम मिक्सचर जार को बंद कर लेंगे और इसे हम अच्छे से पीस लेते हैं। तो आप देख सकते हो कि इमली और खजूर की पेस्ट बनकर रेडी है। अब बाउल पर हम एक फिर से छन्नी रखेंगे और सारी इमली और खजूर की पेस्ट छन्नी में ऐड करके उसे भी हमें अच्छे से छान लेना है ताकि इमली के रेसे उसमें न रह जाए। तो आप देख सकते हो कि मैंने इमली और खजूर के पल्प को अच्छी तरह से छान लिया है। अब हम नेक्स्ट प्रोसेस में चलते हैं। सबसे पहले हम मीडियम गैस की फ्लेम पर एक पैन रखेंगे और उसमें ये सारा इमली और खजूर का पल्प ऐड कर देंगे। साथ ही में हम वन फोर्थ कप जितना गुड़ ऐड करेंगे, एक टीस्पून जितना काला नमक, और एक टेबलस्पून जितनी हम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। गैस की फ्लेम को हमें मीडियम पर ही रखनी है और चटनी को हमें कंटिन्यू स्टर करते रहना है। और हाँ, मीठा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। इस चटनी को हमें कम से कम मीडियम फ्लेम पर पाँच से छः मिनट तक उबालनी है। थोड़ी सी थिक हो जाए तब हम गैस को बंद कर देंगे और ठंडा होने के बाद ये चटनी अपने आप ही गाढ़ी हो जाएगी। तो इमली की खट्टी मीठी चटनी रेडी है। ठंडे होने के बाद आप इसे फ्रिज में स्टोर कर सकते हो। ये आराम से दस से पंद्रह दिन तक टिक जाएगी। तो चलिए अब हम खट्टा मीठा पानी बना लेते हैं। उसके लिए बाउल में आधा कप जितनी इमली की चटनी ऐड करेंगे और रिक्वायर के हिसाब से हम ठंडा पानी ऐड करेंगे। मैंने यहाँ डेढ़ कप जितना पानी ऐड किया है और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अगर आपको नमक कम लगे तो आप उसमें ऐड कर दीजिएगा। वैसे तो कोई कमी नहीं लगेगी, मगर आपको नमक कम लगे तो उसमें ऐड कर दीजिएगा। तो खट्टा मीठा पानी हमारा बनकर रेडी है। अब हम उसमें थोड़ी सी बूंदी डालकर उसे गार्निश कर लेते हैं। अब हम आलू का चटपटा मसाला बना लेते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ तीन मीडियम साइज़ के बॉईल किए हुए आलू लिए हैं और उसे मैंने अच्छे से मैश कर लिया है। वो हम मिक्सिंग बाउल में ऐड करेंगे। साथ ही में हम बॉईल किया हुआ चना ऐड करेंगे। आप अपने हिसाब से चना कम या ज़्यादा कर सकते हो। थोड़ी सी चॉप की हुई हरी प्याज और हमने जो ग्रीन पेस्ट बचा कर रखी थी ना, वो हम इसमें एक बड़ी चम्मच जितनी ऐड करेंगे। साथ ही में हम एक टीस्पून जितना काला नमक, एक टीस्पून जितना पानी पुरी का मसाला और नमक हम टेस्ट के हिसाब से ऐड करेंगे। थोड़े से बारीक कट किया हुआ धनिया ऐड करेंगे और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। जब भी आपको पानी पुरी खानी हो तभी आप आलू के मसाले में प्याज ऐड कीजिएगा। अगर आप प्याज नहीं खाते हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। तो लीजिए, पानी पुरी का आलू का चटपटा मसाला बनकर रेडी है। तो चलिए अब हम पानी पुरी को सर्व कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने पानी पुरी की पूरी रेडीमेड ली है। बहुत जल्दी ही मैं पानी पुरी की पूरी का वीडियो शेयर करूँगी। तो लग रहे हैं ना बिल्कुल ठेले वाला जैसा, एकदम स्पाइसी ठंडा ठंडा हरा पानी और खट्टा मीठा पानी और साथ ही में ये चटपटा आलू का मसाला। तो बस अब क्या करना है कि दोनों पानी रेडी है, तीखा और मीठा, आलू का चटपटा मसाला भी रेडी है और पूरी तो मैं रेडीमेड लेके आई हूँ। और पूरी को हमें इस तरह से फोड़ना है और उसमें आलू का चटपटा मसाला भर लीजिएगा, कम या ज़्यादा जैसे आपको पसंद हो। और अब हम चटपटे आलू के मसाले से भरी हुई पूरी को हम डुबाएंगे ऐसे ठंडे ठंडे तीखे पानी में। बहुत ही टेस्टी बना है फ्रेंड्स।
इस तरह से खट्टे मीठे पानी में भी आप इस तरह से पूरी में मसाला ऐड कीजिएगा और ठंडे ठंडे खट्टे मीठे पानी में डिप कीजिएगा और एंजॉय। फ्रेंड्स, ये दोनों ही पानी, तीखा पानी और खट्टा मीठा पानी, बहुत ही अमेजिंग बना है और साथ ही में जो आलू का चटपटा मसाला बना है, मैं क्या बोलूँ आपको, मैं समझ नहीं पा रही हूँ। आप खुद ही इन दोनों पानी और आलू के मसाले को ट्राई कीजिएगा।